हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस चैनल hindiwale solution में। आज इस वीडियो में आप सभी के लिए एक ऐसा vashikaran totka ले आई हूँ जिसको कर देने से होगा चमत्कार। ये एक ऐसा शक्तिशाली vashikaran totka है, आप अगर किसी भी औरत या लड़की के ऊपर ये टोटका प्रयोग कर दे तो वो आपके वश में हो जाएगी, खुद को आपके पास समर्पित कर देगी। बहुत ही प्रभावशाली मुस्लिम vashikaran totka है, आजमाया हुआ है। जिस किसी ने भी ये टोटका किया है ना, उसको 100% result मिला है। अब देखिए, आपको अगर result चाहिए तो आप किस प्रकार से करेंगे ताकि आपको GUARANTEE result जो है मिल सके, वो मैं सब कुछ आपको इस वीडियो के दौरान बता दूंगी। इसीलिए मेरा ये आपको विनती है कि वीडियो को भगा के मत देखना, आपको समझ में कुछ नहीं आएगा। सिर्फ ध्यान से आपको देखना है कि उसके बाद आपको क्या-क्या चीज़ें करना है और पूरा ठीक से आप जैसे कर पाएंगे। सबसे पहले आपको इस प्रकार से वाइट कलर का, अ, प्लेन पेपर लाना है, ब्लैक कलर का पेन या मार्कर होना चाहिए। अब आपको ऊपर सबसे पहले लिख देना है 786। फिर आपको एक बॉक्स बना देना है। देखिए ध्यान से, हम यहाँ पे एक बॉक्स बना रहे हैं और इस बॉक्स के अंदर आपको कुछ चीज़ें लिखना है जिसके द्वारा vashikaran होगा। तो आपको अभी ये चार घर में आपको इसको डिवाइड करना है। सबसे यहाँ पे लिखना है अलीफ, ये है रा, लाम, हा, इसको हा बोलते हैं। ये उर्दू के कुछ शब्द है। ये लिखने के बाद नीचे आपको उस लड़की या स्त्री का नाम लिखना है, ठीक है, जिसको आप वशीभूत करना चाहते हैं। लड़की हो या स्त्री या फिर पुरुष हो, जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पे लिखना है, प्लस का साइन, और यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है। बस इतना करना है। अब ध्यान से देखिए, इतना करने के बाद ये यंत्र बन गया। आपको किसी भी प्रकार का मंत्र नहीं चाहिए, सिर्फ मैं एक छोटा सा दो शब्द वाला एक बात बोलूँगी, वो आपको यहाँ पे मैं लिख के बताती हूँ, वो आपको पढ़ना है, ठीक है। पहला जो शब्द है अल, और दूसरा जो शब्द है वो है हकीमू।
देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये शब्द मैंने क्या कैसे लिखा है। अब आपको क्या करना है, कागज़ को इस प्रकार से हाथ में पकड़ना है और उस औरत या लड़की का नाम आपको पहले सात बार उच्चारण करना है। और फिर देखिए अल हकीमू, ये जो दोनों शब्द है बड़ा ही पावरफुल सा शब्द है, इसको सिर्फ आपको सात बार बोल देना है। सात बार बोलने के बाद इस कागज़ के ऊपर तीन बार फूंक लगाना है। तीन बार आपने फूंक लगा लिया, फिर इस कागज़ को मोड़ना है और फिर इस कागज़ को क्या करना है, आपको घर के बाहर जाने के बाद जला देना है। बस इतना कर दीजिए, आप देखेंगे वो औरत या लड़की खुद चलकर आपके पास आएगी, आपके लिए बेचैन हो जाएगी। किसी भी दिन ये टोटका आप कर सकते हैं, पर वक्त जो है वो है दिन के तीन से लेके शाम के पाँच बजे के अंदर।